प्यारे प्यारे देश्वासियों नमस्कार हम सब को पता है आज मेजर ध्यान्चन जी की जन्म जैन्ति है और हमारा देश उनकी स्मृति में इसे राष्ट्रिय खेल दिवस के रुप में मनाता भी है मैं सोच रहा था कि शायद इस समय मेजर ध्यान्चन जी की आत्मा जहां भी होगी बहुती प्रसंदता का अनुभव करती होगी क्योंकि दुनिया में भारत की होकी का डंका बगजाने का काम ध्यान्चन जी की होकी ने किया था और चार दसक बाद करीब करीब 41 साल के बाद भारत के नवजवानों ने बेटे और बेटियों ने होकी के अंदर फिर से एक बार जान भर दी और कितने ही पदक क्योंने मिल जा रहे हैं लेकिन जब तक होकी में पदक नहीं मिलता भारत का कोई भी नागरिक विजय का आनंद नहीं ले सकता है और इस बार ओलिम्पिक में होकी का पदक मिला चार दसक के बाद मिला आप कलपणा कर सकते हैं मेजर ध्यानचेंजी के दिल पर उनकी आत्मा पर वो जहां होंगे वहां कितनी प्रसनता होती होगी और ध्यानचेंजी का पूरा जीवन खेल को समर्पित था और इसलिए आज जब हमें देश के नवजवानों में हमारी बेटे बेटियों में खेल के प्रती जो आकर्शन नजरा रहा है माता पिता को भी बच्चें अगर खेल में आगे जा रहे हैं तो खुशी हो रही है यह जो ललग देख रही है ना मैं समगता हूँ यही मेजर दिहानचेंजी को बहुत बड़ी सरदाग लिया है साथियों जब खेल कुट की बात होती है ना तो स्वाभावी के हमारे सामने पूरी युवा पीड़ी नजराती है और जब युवा पीड़ी के तरफ गौर से देखते हैं कितना बड़ा बडलाव नजरा रहा है युवा का मन बदल चुका है और आज का युवा मन गीशे पीटे पुराने तौर तरीकों से कुछ नया करना चाहता है हट करके करना चाहता है आज का युवा मन बने बनाए रास्तों पर चलना नहीं चाहता है वो नए रास्ते बनाना चाहता है, अन्नोन जगा पे कदम रखना चाहता है, मंजिल भी नई, लक्ष भी नई, राह भी नई, और चाह भी नई, और एक बार मन में ठान लेता है नहीं वा, जी जान से जुड़ जाता है, दिन रात महनत कर रहा है, हम देखते हैं, अभी कुछ समय पहले ही, भारत ने अपने स्पेस सेक्टर को ओपन किया, और देखते ही देखते, युआ पिडी ने उस मोके को पकड़ लिया, और इसका लाब उठाने के लिए, कॉलेजों के स्टूड़न्स, उनिवर्सिटी, प्राइवेट सेक्टर में काम क करने वाले नावजवान बढ़ चड़ करके आगे आए हैं, और मुझे पक्का भरोसा है, आने वाले दिनों में बहुत बड़ी संख्या, ऐसे सेट्रिलाइट्स की होगी, जो हमारे युवाओं ने, हमारे चात्रों ने, हमारे कॉलेज ने, हमारे उनिवर्सिटी ने, लेब देखे परिवार हो, लेकिन अगर परिवार में नावजवान से बात करो, तो हो क्या कहता है, वो अपने पारिवारीक परंपरा से हट करके कहता है, मैं तो स्टार्ट अप करूंगा, स्टार्ट ऊप में चला जांगा, यह रिस्क लेने के लिए उसका मन उचल रहा है, आज छोटे-छोटे शहरों में भी स्टार्ट अप कल्चर का विस्थार हो रहा है और मैं उसमें उजवल भविश के संकेत देख रहा हूँ अभी कुछ दिन पहले ही हमारे देश में खिलोनों की चर्चा हो रही थी देखते ही देखते जब हमारे युवाओं के ध्यान में विशाया उन्होंने भी मन में ठाल लिये कि दुनिया में भारत के खिलोनों की पहचान कैसे बने और नए नए प्रयोग कर रहे हैं और दुनिया में खिलोना का बहुत बड़ा मार्केट है अच्छे साथ लाग करोड का मार्केट है आज भारत का हिस्सा बहुत कम है लेए फिलोने कैसे बनाना को फिलोना के वेभीतना क्या हो खिलोने में टेक्नンポोलोजी क्या हो चाइल्ड साइकोलोजी के अनुरूप खिलोने कैसे हो, आज हमारे देश का युवा, उसकी वर ध्यान के इंद्रित कर रहा है, कुछ कॉंट्रिबूट करने चाहता है, सत्वे एक और बात, जो मन को खुश्यों से भर भी देती हैं, और विश्वास को और मजबूत भी करती है और वो क्या है, कभी आपने मार किया है, आम तोर पर हमारे हाँ स्वभाव बन चुका था, होती है, चलो यार, चलता है, लेकिन मैं देख रहा हूं, मेरे देश का युवा मन, अब सर्वस्रेष्ट की तरफ अपने आपको केंद्रित कर रहा है, सर्वत्तम करना चाहता है, सर आश्टर की बहुत बड़ी शक्ति बनकर उभरेगा, साथ ही इस पार ऑलिम्पिक ने बहुत बड़ा प्रभाव प्यदा किया है, ऑलिम्पिक के खेल पूरे हुए, अभी पहरालिम्पिक चल रहा है, देश को हमारे इस खेल जगत में जो कुछ भी हुआ, विश्व की तुल लेकिन वह उससे जुड़ी संभावनाओं की भी और देख रहा है, उसके पूरे एको सिस्टिम को बहुत बारिकी से देख रहा है, उसके सामर्थ को समझ रहा है, और किसे ने किसी रूप में खुद को जोड़ना भी चाहता है, अब वो कन्वेंशनल चीजों से आगे जाकर न्यू डिसिप्रिंस को अपना रहा है, और मेरे देशवासियों, जब इतना मोमेंटम आया है, हर परिवार में खेल की चर्चा शुरू हुई है, आप भी बताइए मुझे, क्या ये मोमेंटम को अब थमने देना चाहिए, रुकने देना चाहिए, जी नहीं, आप भी मेरी तरह ही सोचते होंगे, अब देश में खेल, खेल कूर, स्पोर्ट, स्पोर्स, स्पोर्समें स्पिरिट अब रुकना नहीं है, इस मोमेंटम को पारिवारिक जीवन में, सामाजीक जीवन में, राष्ठ जीवन में स्थाही बनाना है, उर्जा से भर देना है, निरंतर नई उ कि और आपको याद है ना मैंने लालकरी से कह था सबका प्रयास सबके प्रयास से ही भारत खेलों में ँनुचाइप प्राप्त कर सकेगा जिसका वो हगदार है मेजर ध्यान चन जी जैसे लोगों ने जो राह बताई है उसमें आगे बढ़ना हमारी जिम्मेवारी है बरसो बाद देश में ऐसा कालखंडाया है कि खेलों के प्रति परिवार हो समाज हो राज्य हो, राष्ट्र हो एक मन से सब लोग जुड रहे है मेरे प्यारे नवजवानों हमें इस अवसर का फाइदा उठाते हुए अलग-अलग प्रकार के स्पॉर्ट में महारत भी हासिर करनी चाहिए गाउं-गाउं खेलों की स्पर्धाय निरंतर चलते रहनी चाहिए स्पर्धा में से ही खेल विस्तार होता है खेल विकास होता है खिलाडी भी उसी में से निकलते हैं आईए हम सभी देशवासी इस मोमेंटम को जितना आगे बढ़ा सकते हैं जितना योगदान हम दे सकते हैं सबका प्रयास इस मंत्र से साकार करके दिखाए मेरे प्यारे देशवासियों कल जन्माष्टमी का महा पर्व भी है जन्माष्टमी का ये पर्व यानि भगवान स्रीक्रिष्ण के जन्म का पर्व हम भगवान के सब स्वरूपों से परिशीत है नठखट कनिया से लेकर के विराट रूप धारन करने वाले क्रिष्ण तक सास्त्र सामर्थ से ले करके सस्त्र सामर्थ वाले कृष्ट तक कला हो संदर्य हो माधूर्य हो कहां कहां कृष्ण है लेकिन ये बाते मैं इसलिए कर रहा हूँ कि जन्मास्ट में किसे कुछ दिन पूर्भव मैं ऐसे दिल्चस्प अनुभव से गुजरा हूँ तो मेरा मन करता है मैं ये बाते आपसे करूँ, आपको याद होगा इस महने की 20 तारीक को भगवान सोमनात मंदिर से जुड़े निर्मान कारियों का लोकारप्र किया गया है, सोमनात मंदिर से 3-4 किलोमेटर दुरी पर ही भालका तिर्थ है, ये भालका तिर्थ वो है जहां भ दिलाओं का वहाँ समापन हुआ था, सोमनात ट्रस्ट द्वारा उस सारे ख्षेतर में विकास के बहुत सारे काम चड़ रहे हैं, मैं भालका तिर्थ और वहां हो रहे कारेकों बार में सोची रहा था कि मेरी नजर एक सुन्दर सी आर्ट बुक पर पड़ी, ये किताब मेरे आवास के बहार कोई मेरे लिए छोड़ कर गया था, इसमें भगवान स्री कृष्ण के अनेकों रूप, अनेकों भव्य तस्वीर है थी, बड़ी मोहक तस्वीर है थी, और बड़ी मिनिंग्फुल तस्वीर है थी, मैंने किताब के पन्ने पलटना शुरू किया, तो मेरी ज जो ये किताब मेरे घर के बहार छोड़के चले गए है, मुझे उनको मिलना चाहिए, तो मेरी ओफिस ने उनका संपर किया, दूसरे दिन उनको मिलने के लिए बुलाया, और मेरी जिग्यासा इतनी थी, आर्ट बुक को देख करके, श्री कृष्ण के अलग-अलग रूपों को देख करके, इसी जिग्यासा में मेरी मुलाकात हुई, जदुरानी दासी जी से, वे अमेरिकन है, जन्मा अमेरिका में हुआ, लालन पालन अमेरिका में हुआ, जदुरानी दासी जी इस कौन से जुड़ी है, हरे कृष्ण मूमेंट से जुड़ी है, और उनकी एक बहुत बड़ी विशेस्ता है भक्ती आर्ट में वो निपून है आप जानते हैं अभी दो दिन बाद ही एक सेतंबर को इस कौन के संस्था पर स्रीलव प्रभुपात स्वामी जी की 125 वी यहनती है जदुरानी दासी जी इसी सिलसेल में भारत आई थी मेरे सामने बड़ा सवाल यह था कि जिनका जन्म अमेरिका में हुआ जो भारतिय भावों से इतना दूर रही वो आखिर कैसे भगवान स्री कृष्ण के इतने मोहर चित्र बना लीती है मेरे उन से लंबी बात हुई थी लेकिन मैं आपको उसका कुछ हिस्सा सुनाना चाहता हूँ जदुरानी जी, हरे कृष्णा, I have read a little about bhakti art, but tell our listeners more about it. Your passion and interest towards it is great. So, bhakti art, we have one article in the Bhakti Art Illuminations, which explains how this art is not coming from the mind or imagination, but it's from the ancient Vedic scriptures, like Brahma Samhita, Venum Karayani Patitam Skalitam Sikhanda, from the Goswamis of Vrindavan, from Lord Brahma Himself, Israe Parama Krishna Satchitananda Vigraha, how he carries a flute, how all of his senses can act for any other sense, and Śrīmad-Bhāgavatam, बारहा भीतंग नतवरवपुम् कार्नियो कार्निकार्ण। everything. He wears a कार्निकार फ्लावर on his ear. He makes the impressions of his lotus feet all over the land of Vrindavan. The cowherd boy singeth his glories. His flute attracts the hearts and minds of all fortunate beings. So everything is from the ancient Vedic scriptures. And the power of the scriptures, which are coming from transcendental personalities, and the pure devotees who are bringing it, the art has their power. And that's why it's transformational. It's not my power at all. Jadurani Ji, I have one different type of question for you. Since 1966, in a way, and from 1976 physically, you have been associated with India for long. Will you please tell me, what does India mean to you? Prime Minister Ji, India means everything to me. I was mentioning, I think, to the Honorable President a few days ago that India has come up so much in technical advancement and following the West very well with Twitter and Instagram and iPhones and big buildings and so much facility. But I know that that's not the real glory of India. What makes India glorious is the fact that Krishna himself, the Avatari, appeared here. And all the avatars appeared here. Lord Shiva appeared here. Lord Ram appeared here. All the holy rivers are here. All the holy places of Vaishnava culture are here. And so India, especially Vrindavan, the most important place in the universe. Vrindavan is the source of all the Vaikuntha planets, the source of Dwaraka, the source of the whole material creation. So I love India. Thank you, Jadrani Ji. Hare Krishna. Sathiyo, दुनिया के लोग, जब आज भारति अध्यात्मा और दरसन के बारे में इतना कुछ सोचते हैं, तो हमारी भी जिम्मेदारी हैं, कि हम अपनी इन महान परमपुराओं को आगे लेकर जाएं. जो कालबाही है, उसे छोड़ना ही है. को समझे उसके पीछे के हार्थ को समझे इतना ही नहीं हर परव में कोई कोई संदेश कोई संसकार है हमें इसे जानना भी है जीना भी है और आने वाली पीडियों के लिए विरासत के रूप में उसे आगे बढ़ाना भी है मैं एक बार फीर सभी देश्वासियों को जन्मास्त्मी की बहुत बहुत सुप कामनाई देता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों इस कोरोना कालखंड में स्वच्छता के विशे में मुझे जितनी बाते करनी चाहिए थी लगता है शायद उसमें कुछ कमी आ गई थी मुझे भी लगता है कि स्वच्छता के अभियान को हमें रती भर भी ओजल नहीं होने देना है राष्ट निर्मान के लिए सब का प्रयास कैसे सब का विकास करता है इसके उधारण हमें प्रेणा भी देते हैं और कुछ करने के लिए एक नई उर्जा भर देते हैं नया विश्वाद भर देते हैं हमारे संकल्प में जान भूंग देते हैं हम ये भली बाती जानते हैं कि जब भी स्वच्छ भारत अभियान की बात आती है तो इंदोर का नाम आता ही आता है क्योंकि इंदोर ने स्वच्छता के समन में अपनी एक विशेस पहचान बनाई है और इंदोर के नागरी किसके अभिरंदन के अधिकारी भी है हमारे इंदोर कई वर्सों से स्वच्छ भारत ranking में पहले नमबर पर बना हुआ है अब इंदोर के लोग स्वच्छ भारत के इस ranking से संतोस्माकर के बैठना नहीं चाहते हैं वे आगे बढ़ना चाहते हैं कुछ नया करना चाहते हैं और उन्होंने क्या मन में ठान ली हैं उन्होंने Water Plus City बनाए रखने के लिए जी जान से जूटे हुए हैं Water Plus City यानि एशा सहर जहां बीना ट्रिक्मेंट के कोई भी सिवेज किसी सार्वजनिक जलसरोत में नहीं डाला जाता यहां के नागरिकों ने खुद आगया कर अपनी नालियों को सीवर लाइन से जोड़ा है स्वच्छता अभियान भी चलाया है और इस विजह से सरस्वती और कान नदियों में गिरने वाला गंदा पानी भी काफी कम हुआ है और सुधार नजना रहा है आज जब हमारा देश आजादी का अमुर्त महुत सो मना रहा है तो हमें याद रखना है कि स्वच्छ भारत अभियान के संकल्प को हमें कभी भी मंद नहीं पढ़ने देना है हमारे देश में जितने ज़्यादा शहर वाटर प्लस सीटी होंगे उतना ही स्वच्छता भी बढ़ेगी हमारी नदिया भी साफ होगी और पानी बचाने की एक मान्मिय जिम्मेवारी निभाने के समस्कार भी होगे साथियों मेरे सामने एक उधारन बिहार के मधूबनी से आया है मधूबनी में डॉक्टर राजेंदर प्रसाथ कृषिव विज्यान केंद्र ने मिल करके एक अच्छा प्रयास किया है इसका लाप किसानों को तो हो ही रहा है इससे स्वच्छ भारत अभ्यान को भी नई ताकत मिल रही है विश्व विद्याले की इस पहल का नाम है सुखेत मोडल सुखेत मोडेल का मकसद है गावों में प्रदूशन को कम करना इस मोडेल के तहट गाव के किसानों से गोबर और खेतों घरों से निकलने वाला अन्य कच्चरा इखटा किया जाता है और बदले में गाव वालों को रसोई गैस सिलिंडर के लिए पैसे दिये जाते है जो कच्चरा गावों से एकत्रिस होता है उसके निपतारे के लिए वर्मी कमपोस बनाने का भी काम किया जा रहा है यानि सुखेत मोडेल के चार लाब तो सीधे सीधे नजर आते हैं एक तो गावों को प्रदुशन से मुक्ति दूसरा गावों को गंदगी से मुक्ति तीसरा गावों वालों को रसोई गैस सिलिंडर के लिए पैसे और चौथा गावों के किसानों को जैविखाद अब सूचिए इस तरह के प्रयास हमारे गावों की शक्ति कितनी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं यही तो आत्मंदिर भरता क्या विशह है मैं देश की प्रतेक पंचायद से कहूंगा कि ऐसा कुछ करने का वो भी अपने हाँ जरूर सोचें और साथियों जब हम एक लक्ष लेकर निकल परते हैं तो नतीजे का मिलना निश्चित होता है आप देखिए न हमारे तमिला रूम है स्रीवगंगा जिले की कांजी रंगाल पंचायद देखिए इस छोटी से पंचायद ने क्या किया यहां पर आपको वेस से वेल्ट का एक और मोडल देखने को मिलेगा यहां ग्राम पंचायद ने स्थानिये लोकों के साथ मिलकर कचरे से बिजली बनाने का एक लोकल प्रोजेक्ट अपने गाउं में लगा दिया है पूरे गाउं से कचरा इखटा होता है उससे बिजली बनती है और बचे हुए प्रोडक्स को किट नाशक के रुपे बेज भी दिया जाता है गाउं के इस पावर्प्राण्ड की इक्षमता प्रति दिन दो टन कचरे के निस्तरन की है इससे बनने वाली बिजली गाउं की स्टिट लाइट्स और दूसरी जरुरतों में उप्योग हो रही है इसे पंचायत का पैसा तो बची रहा है वो पैसा दूसरे विकास के कामों में इस्तमाल किया जा रहा है अब मुझे बताईए तमिल नाडू के सिविगंगा जिले की एक छोटी सी पंचायत हम सभी देशवासियों को कुछ करने की प्रेणा देती है कि नहीं देती है कमाल ही किया है नो उन्होंने मेरे पहरे देशवासियों मन की बात अब भारत की सिमाओं तक सिमित नहीं रही है दुनिया के अलगलग कौने में भी मन की बात की चर्चा होती है और विदेशों में रहने वाले हमारे भारतिय समुदाय के लोग हैं बेभी मुझे बहुत सी नई-नई जानकारिय देते रहते हैं और मुझे भी कभी-कभी मन की बात में विदेशों में जो अनोखी कारकम चलते हैं उसकी बातें आपके साथ सेर करना अच्छा लगता है आज भी मैं आपका कुछ ऐसे लोगों से परिचे कराऊंगा लेकिन उससे पहले ही मैं आपको एक ओडियो सुनाना चाहता हूँ थोड़ा गोर से सुनिएगा रेडियो यूनिटी नाइटी अफेम नमो नम सर्वेप्यह ममनाम गंगा भवन्तु शुर्वन्तु रेडियो यूनिटी नवती अफेम एक भारत स्रेष्ट भारत आहम एकता मूर्ति याहा मार्कदर्शिका एवं रेडियो यूनिटी माध्यमे आरजे असमे अध्य संस्कृत दीनम अस्ती सर्वेप्यह बह बह सुपकामनाय अस्ते सर्दार वल्लब्भाई पटेल महा दयश्य लोह पुरुष्य इती उच्यते त्रयो दशा विमसती सहस्त्र तमे वर्षे लोह संग्रहश्य अभ्यानम प्रारब्धम चतूर त्रिम्षत अधिक सतम टन परिमितम लोहश्य गलनम कृतम जार खंडश्य एक कह कृष्य कह मृत्गरश्य दानम कृत्वान भवन्तु शोण्वन्तु रेडियो उनिटी नवती अफेम एक भारत स्रिष्ट भारत साथियों बाषा तो आप समझ गए होंगे ये रेडियो पर संस्कृत में बात की जा रही है और जो बात कर रही है वो है आर जे गंगा आर जे गंगा गुजरात के रेडियो जोकिस के ग्रूप की एक सदस्य है उनके और भी साथी है जैसे आर जे निलम, आर जे गुरू और आर जे हेतल ये सभी लोग मिलकर गुजरात में किवडिया में इस समय संस्कृत भाषा का मान बढ़ाने में जुटे हुए है और आपको मालूम है ने ये किवडिया वही है जहां दुनिया का सबसे उंचा स्टेच्यू हमारे देश का गवरौप, स्टेच्यू अफ यूनिटी जहां पर है उस किवडिया के में बात कर रहा हूँ और ये सब ऐसे रेडियो जोकी हैं जो एक साथ कई भूवी काई निभाते हैं एक गैड के रूप में भी अपनी सेवा देते हैं और साथ साथ कॉम्यूनिटी रेडियो इनिशिटिव रेडियो यूनिटी 90 एफेम उसका संचालन भी करते हैं ये आर्जेस अपने स्रोताओं से संस्कृत भासा में बात करते हैं अन्हें संस्कृत में जानकारी उप्लब्त कराते हैं साथियों हमारे हैं संस्कृत के बारे में कहा गया है अमुरुतम संस्कृतम मित्र सरसम सरलम बचह एकता मुलकम राष्टे ज्यान विज्यान पोशकम अर्थार हमारी संस्कृत भासा सरस भी हैं सरल भी हैं संस्कृत अपने विचारों अपने साहित्य के माध्यम से ये ज्यान विज्यान और राष्ट की एकता का भी पोशन करती हैं उसे मजबूत करती हैं संस्कृत साहिते में मानवताव और ज्ञान का ऐसा ही दिव्य दर्शन है जो किसी को भी आकर्षित कर सकता है हाली में कुझे कई ऐसे लोगों के बारे में जानने को मिला जो विदेशों में संस्कृत पढ़ाने का प्रेरक काल्य कर रहे हैं ऐसे एक व्यक्ति हैं सिमान रटगर कॉर्टेन होर्ष्ट जो आयरलेंड में संस्कृत के जाने माने विद्वान और शिक्षक हैं और वहां के बच्चों को संस्कृत पढ़ाते हैं इधर हमारे यहां पूरब में भारत और थाइलेंड क के बीच संस्कृतिक समंधों की मजबूती में संस्कृत भाषा के भी एक एहम भूमिका है डॉक्टर चिरापत प्रपंड विद्या और डॉक्टर कुसुमा रक्षामणी यह दोनों थाइलेंड में संस्कृत भाषा के प्रचार प्रसार में बहुत महत्मपूर्ण भूमिक निभा रहे हैं। उन्होंने थाई और संस्कृत भाषा में तुलनात्मक साहिते की रचना भी की है। ऐसे ही एक प्रोफिसर है सिमान बोरिस जाकरी। रश्या में मोस्को स्टेट उनिवर्सिटी में ये संस्कृत बढाते हैं। उन्होंने कई शोध पत्र और पुस्तके प्रकासित की हैं। उन्होंने कई पुस्तकों का संस्कृत से रुशी भाषा में अनुवाद भी किया है। इसी तरह सीडिनी संस्कृत स्कूल आउस्ट्रेलिया के उन प्रमुख समस्तानों में से एक है जहां विद्यारतियों को संस्कृत भाषा पढ़ाई जाती है ये स्कूल बच्चों के लिए संस्कृत ग्रामर केंप, संस्कृत नाटक और संस्कृत दिवस जैसे कारकमों का भी आयुजन करते हैं साथियों हाल के दिनों में जो प्रयास हुए हैं उनसे संस्कृत को लेकर एक नई जागरुकत आई है अब समय हैं कि इस दिशा में हम अपने प्रयास और बढ़ा हैं हमारी विरासत को संजोना, उसको समालना, नई पीड़ी को देना ये हम सब का करतव्य है और भावी पीडियों का उस पर हक भी है अब समय हैं इन कामों के लिए भी सब का प्रयास ज़्यादा बढ़े हैं ऐसी किसी जानकरी आपके पास है तो कृपया है सेलिब्रेटिंग संस्कृत के साथ सोचल मीडिया पर उनसे संबजी जानकरी जरूर साजा करें मेरे प्यारे देशवासियों अगले कुछ दिनों में ही विश्व कर्मा जैनती भी आने वाली है भगवान विश्व कर्मा को हमारे हां विश्व की स्रिजन शक्ति का प्रतिक माना गया है जो भी अपने कौशलिय से किसी वस्तु का निर्मान करता है स्रिजन करता है चाए वो सिलाई कढ़ाई हो सौपपेर हो या सेटलाइट ये सब भगवान विश्व कर्मा का प्रगटी कर रहा है दुनिया में भले स्किल की पहचान आज नए तरीके से हो रही है लेकिन हमारे रूशियों ने तो हजारों सालों से स्कील और स्केल पर बल दिया है उन्होंने स्कील को, हुनर को, कौशल को आस्था से जोड़कर हमारे जीवन दर्शन का हिस्सा बना दिया है हमारे वेदोंने भी कई सुक्त भगवान विश्व कर्मा को समर्पित किये है सुरुष्ट्री की जितने भी बड़ी रचनाए हैं, जो भी नए और बड़े काम हुए है हमारे सास्त्रों में उनका स्रे भगवान विश्व कर्मा को ही दिया गया है ये एक तरह से इस बात का प्रतीक है कि समसार में जो कुछ भी डवलप्मेंट और इनोवेशन होता है वो स्किल्स के जरिये ही होता है भगवान विश्व कर्मा की जैनती और उनकी पूजा के बिशे यही भाव है और हमारे सास्तों में ये भी कहा गया है अर्थात जो सुरुष्टी और निर्मान से जुड़े सभी कर्म करता है वह विश्व कर्मा है हमारे सास्तों की नजर में हमारे आसपास निर्मान और स्रेजन में जुटे जितने विश्कील हुनर्मन लोग है वो भगवान विश्व कर्मा की विरासत है इनके बिना हम अपने जीवन की कलपना भी नहीं कर सकते आप सोच कर देखिए आपके घर में बिजली की कुछ दिक्कत आ जाए और आपका कोई इलेक्रिशन ना मिले तो क्या होगा आपके सामने कितनी बड़ी परिशान ही आ जाएगी हमारा जीवन ऐसे ही अनेको स्कील लोग में पेंट करने वाजे हो सभाई करने हो या फिर मोबाइल लेप्टॉप कर रिपेर करने वाजे यह सभी साथ ही अपनी स्कील की वज़े से ही जाने जाते हैं आद्विनिक स्वरूप में यह भी विश्वकर्मा ही है लेकिन साथियों इसका एक और पहलू भी है और वो कभी कभी चिंता भी कराता है जिस देश में जहांकि संस्कूर्ति में परंपरा में सोच में हुनर को स्कील मैन पावर को भगवान विश्वकर्मा के साथ जोड़ दिया गया हो वहां स्थित्या कैसे बदल गई एक समय हमारे पारिवारिक जीवन सामाजिक जीवन राष्ट जीव विश्वर्त हो गई सोच कुछ ऐसी बन गई कि हुनर अधारित कारियों को छोटा समझाए जाने लगा और अब आज देखिए पूरी दुनिया सबसे जादा हुनर यानि स्कील पर ही बल दे रही है भगवान विश्वकर्मा की पूजा भी सिर्फ आपचा रिक्ताओं से कुछ न कुछ नया करें कुछ इनोवेट करें कुछ ऐसा स्रजीत करें जिससे समाज का हीत हो लोकों का जीवन आसान बने तब हमारी विश्वकर्मा पूजा सार्थक होगी आज दुनिया में स्कील लोगों के लिए अवसरों की कमी नहीं है और कुछ नहीं है